गुर्ण मॉनिंग बच्चों आज हम फिनॉल बनाने की समान्य विधियों का अध्यान करेंगे तो देखिए फिनॉल बनाने की समान्य विधियों सबसे पहले प्रयोग साला विधि देखते हैं यदि आपको अपने प्रयोग साला में फिनॉल बनाना है तो आप डाई एजोनियम क्लोराइट से फिनॉल बना सकते हैं डाई एजोनियम क्लोराइट बनाने के लिए सबसे पहले हम एनिलीन लेंगे आपको बता है एनिलीन का सुत्र होता है C6H5NH2 यह है एनिलीन इस एनिलीन के बिक्रिया हम करवाएंगे HNO2 से और साथ ही HClB में लेंगे और 0 डिग्री सेलसियस पर इसे आप कर्म करेंगे तो दीखते हैं यहाँ पानी के दो अड़ों बहार निकलेंगे यह दो हाइटोजन, तीन हाइटोजन, चार हाइटोजन और दो अक्सीजन यह पानी के दो अड़ों बहार निकले और यह नाइटोजन यहाँ जोड़ी के N2 हो जाएगा और यह C1 यह जो सरचना है डाई एजोनियम क्लोराइट की है अब इस डाई एजोनियम क्लोराइट का डाईलूट HCl की उपस्थिती में आप जलब घटन कराएंगे यह हमने चलब घटन कराया डाईलूट H2A सफूर की उपस्थिती में तो हम यह देखते हैं कि यह जो ओएच है यहां जूड़ जाता है हमें अब फिनॉल प्राप्त हो गए वह यहां चला जाएगा एंटू और यह जो HCl क्रिया करके उत्पात के रुप में बाहर निकल जाएंगे इस तरह से हम प्रयोक शाला में डाई एजोनियम क्लोराइट की शाहिता से फिनॉल बना सकते हैं फिर से देखिए यह एनेलीन इनेलीन की क्रिया हम नाइट्रस हमलोर HCl के उपस्तिती में सुनी डिग्री सेल्सियस पर कराया पानी के दो अड़ो इसमें बाहर निकले इसके पस्चात यह जो डाई एजोनियम क्लोराइड बना डायलोट इस्टेशोफॉर की अभी क्रिया में जलब घृतन कराया हमने तो जो जलब घृतन कराये तो हमने देखा कि यह जो वह है इस पहले पोजिशन पर जूड़ जाता है फिनॉल बनता है क्लोरो बेंजीन भी बन जाता है कभी कभी इसलिए हम यहां क्लोराइट के स्थान पर हम बेंजीन डाई एजुनियम हाडुजन सल्फिट लेते हैं देखिएगा डाई एजुनियम सल्फिट हाडुजन डाई एजुनियम सल्फिट यह है इसकी सरचना इस तरह से रहेगी यह है बेंजीन डाई एजुनियम हाडुजन सल्फिट अब यहां हम इस हाडुजन सल्फिट का जलब घटन करवाएंगे डाई लूट एजुनियम सल्फिट इसमें भी लेंगे और जलब घटन कराने पर हम देखते हैं कि हमें फिनॉल प्राप्त होता है यह देखें यहां यह एज टो इसो फॉर बन जाएगा और ओएज यहां जुड़ जाएगा नाइटोजन गैस के रूप में बाहर निकलेगा यह बना फिनॉल नाइटोजन गैस निकली और एस्टो इसो फॉर बाहर निकला तो हम देखते हैं जब बेंजीन डाई एजुनियम हाडोजन सल्फेट की उपस्तिती में जब जलब घटन की क्रिया होती है तो फिनॉल बनता है और और हमें नाइटोजन गैस प्राप्त होती है सांथी एस्टो इसो फो प्राप्त होता है अब हमको मार्केटिंग करनी है या हमें अधीग मातरा में फिनॉल बनाना है तो डाउव विधी का प्रयोग करेंगे डाव विधी से हम फिनॉल बनाएंगे देखते हैं और योगिक विधी और योगिक विधी में हम डाव विधी देखते हैं और डाव विधी में जो क्लोरोबेंजीन होता है उसकी अभिकरिया हम करवाते हैं सोडियμ हैड ऑक्साइट की उपस्तिति में 300 डिगरी सेलसियस पर और इसमें एटमास्फियर 200 एटमास्फियर दाव पर देखते हैं डाव विधी क्लोरो बेंजीन हम लेते हैं और साथ ही हमने लिया सोडियम हाड अकसाइड इसे हमने 300 डिग्री सेल्सियस तक गरम किया और इसमें दाब रखा 200 एट मास फियर यहां देखिए यह सोडियम फ्लोराइड अलग हो जाता है और हमें फिनाल प्राप्त हो रहा है यह था दाव डाव मेथट जिसमें हम यह देखते हैं कि सबसे पहले इसमें इस अभी क्रिया को हम इस तरह से बना सकते हैं तीन इस टेप में तब से पहले यह फिनाकसाइड बनेगा इसमें देखिएगा सोडियम फिनाकसाइड बनेगा सबसे पहले सीधे नहीं बने गए और उसकी पस्चाथ इसमें इसमें इसल बहार निकलेगा अब यह जो सोडियम फिनाकसाइड बना है इसकी अभी क्रिया हम इसल से करवाएंगे अब देखिए इसल से अभी क्रिया करवा रहे हैं और यह इसमें इसमें बहार निकलेगा यह था डाव मेथड जिसमें हम अद्दोगी कुद्मादन करेंगे फिनाल का हमने इसमें क्लोरोबेंजीन लिया और यह इस क्लोरोबेंजीन में इस तरह से अपने आएनों में तूटते हैं यह प्लस आएन यह माइनस आएन और यह यहां जूड़े आते हैं इस तरह से यह हमको सोडियम फिनाकसाइड प्राप्त हुआ यह जो सोडियम फिनकसाइड हमको मिला इस सोडियम फिनकसाइड को फिर से हम HCL से अभी क्रिया करवाएंगे और HCL से अभी क्रिया करवाने पर हमको फिनाल राप्त हुआ यह हमें फिनाल राप्त हुआ इसके पस्चाथ हम अगली अभी क्रिया देखेंगे sodium, benzene, sulfonate C. sodium, benzene, sulfonate, sodium, benzene, sulfonate, की अभिक्रिया हम करवाते हैं sodium hydroxide के साथ हमने तू अडू sodium hydroxide लिया तो हमें जो product राप्त होगा उसे हम फिर से देखते हैं इसमें और इस विधी में सबसे पहले sodium, benzene, sulfonate यहां दो अडू sodium hydroxide से भिक्रिया करेगा और यहां सबसे पहले sodium phenoxide बनेगा sodium phenoxide हमको यहां प्राप्त हो रहा है साथ ही यहां पर भी हम देखते हैं टेंपरेचर 200 से 300 degrees Celsius तक टेंपरेचर रखते हैं और गर्म करने पर हमें sodium phenoxide प्राप्त होता है और इसके पस्चात इसमें कुछ और product मिलते हैं sodium sulphate और पानी देखेंगा यहां दो अड़ो हमने यहां लिया है इसे हम अपनी सुविधा के लिए दो बार लिखें तो पानी के हमको दो अड़ो यहां प्राप्त होंगे एक अड़ो पानी का मिलेगा पानी इसमें से बाहर निकल जाएगा और यह जो एने वह है यहां जुड़ जाएगा और एने टू एसो फूर एने टू एसो फूर हमको यहां प्राप्त होगा अब इस सोडियम फिमक्सायड की अविकरिया हम हम एच-सियल से करवाने पर हमने देखते हैं कि यहां हमें फिनौल प्राप्त हुआ है साथ ही एनेसियल हम्हें प्रोडक्ट की रूप में प्राप्त हुआ है यह है फिनॉल और यह सोडियम क्लोराइड से अभिक्रिया सोडियम क्लोराइड इसमें प्रोडक्ट के रूप में मिला तो फिर से देखिएगा सोडियम बेंजीन सल्फोनेट की अभिक्रिया जब हम करवाते हैं सोडियम हाइड ऑक्साइड की दो अडों के साथ तो हमें 200 से 300 डिगरी सेलसियस तक गर्म करने पर सोडियम फिनॉकसाइड मिलता है और साथ ही सोडियम सलफेट और पानी के अड़ों हमें प्राप्त हो रहे हैं और यह जो सोडियम फिनॉकसाइड है इसकी अभी क्रिया हमने HCL से करवाई तो हमने देखा यह फिनॉल बना और सोडियम क्रोराइड हमें प्राप्त हुआ इसके पस्चाथ हम देखते हैं फिनॉलिक अमले से अभी क्रिया तो हम फिनॉलिक अमले लेते हैं इसके अभी क्रिया हम सोडियम हैट अफसाइड से करवाते हैं कि देखिए बच्चों एक फिनॉलिक अमल है और इसकी अभी क्रिया हम करवाएंगे सोडियम हाड अक्साइड के साथ तो सबसे पहले तो इसका नाम देखते हैं चुकि यहां कार्बोग जिलिक समू है इसलिए यहां से हम गिंती करेंगे यह है हाड अक्सी इसको वन मानेंगे यह बेंजोई कम लग और छटमें पोजिशन पर हाड अक्सी समू है तो यह हाड अक्सी बेंजोई कम लग यह यह देखिए यहां हम फिनाली कमल से अभी क्रिया पढ़ रहे हैं जिसमें हमने उधारन लिया है हाड अक्सी बेंजोई कमल का जो सोडियम हाड अक्साइड से अभी क्रिया कर रहा है और जब कभी भी मैंने नामकरण में बताया था कि यह जो कार्बोग जिलिक समू यदि उपस्तित होता है तो यह जो वह अच्छे प्रतिस्था पर समू हो जाता है और इसे मुख्य क्रियात्मक समू मानकर नंबरिंग की जाती है और यहां से जब हम नंबरिंग करेंगे तो इस तरह से 1,2,3,4,5 किंती करेंगे तो यह बेंजोईक अमल है ओएक लगा रहते हैं बेंजीन में थे बेंजोईक अमल बना और यह छटवे पोजिशन पर वह समू है इसलिए 6 हाइड ऑकसी बेंजोईक अमल है और इसकी अभी क्रिया हम करवा रहे हैं सोडियम हाड बनाएगा तो देखिएगा यह बेंजीन रिंग अब इसमें पाने क्याड़ों बहार निकलेंगे इसमें यह जो सोडियम है यहां जूड जाएगा और यह हाडोजन और यह वह यह यहां क्रिया करेंगे और इसी पोजिशन पर अवे ओ एने बन जाएगा और यह कार्बन डायाकसाइड क्रियों भी बहार निकले ओ और यह पाने इस तरह से यह कार्बन डायाकसाइड बहार निकला और पाने करो इसमें बाहर निकल गया इसके पस्चात हमें यह जो सोडियम है डॉक्साइट प्राप्थ हुआ है इसकी अफिक्रिया हम है एक सीयल से करवाएंगे और हमें OH प्राप्थ होगा साथ ही NACL प्राप्थ होगा अब यहां हम देख रहे हैं कि यह आर्थो पोजिशन पे यह वे समुझूड़ा हुआ है और रियरेजमेंट के तहत यह पोजिशन इसकी चेंज हो जाएगी और हमें इसको फिर से देखेगा यह है हाड्राक्सी बेंजोई कमल जो सोडियम हाड्रोकसाइड से अभी क्रिया कर रहा है और बना रहा है आर्थो पोजिशन पे फिन ऑक्साइड जो साथ ही कार्बन डायक्साइड और पानी भी बन रहा है है क्रिया करेगा और सोडियम क्लोराइड इसमें बाहर निकलेंगे यह आर्थो पोजिशन पर ही रहेगा और इसमें री अर्रेजमेंट की क्रिया होती है कि उसके पस्चात हमको फिनॉल प्राप्त होगा अब अगली विधी हम देखते हैं ग्रिग नार्ड अभी कर्मक से ग्रिग नार्ड अभी कर्मक का समाने सुत्र क्या है और एमजी एक्स और एमजी एक्स ग्रिग नार्ड अभी कर्मक का सुत्र है अब हम इसमें लेते हैं फेनिल मैगनेसियम ब्रोमाइड फेनिल मैगनेसियम ब्रोमाइड हमने फेनिल मैगनेसियम ब्रोमाइड की क्रिया अक्सिजन से करवाई और यहां पर देखिए फेनिल मैगनेसियम ब्रोमाइड MGBR इसकी अभी क्रिया नौजात अक्सिजन से करवाई हमें जो प्रोड़क्ट प्राप्थ हो रहा है वो MGBR प्राप्थ होगा और इसका हम जलब घटन करवाएंगे हम जलब घटन करवा रहे हैं तो यह जो O है यहां चला जाएगा और साथ ही हमें यह कंपाउंड प्राप्थ होगा तो देखीगा फेनिल मैगनेसियम ब्रोमाइड नौजात अक्सिजन से क्रिया किया जिससे हमें यह माध्मिक योगिक प्राप्थ होगा इसका हमने जलब घटन किया जलब अब घटन करने पर यहां देखिए यह तूटता है इस तरह से अपने आइनों में और यह जो हाडोजन है यहां जूड जाएगा और एमजी यहां पर यह हालॉकसाइड आयन और ब्रोमाइड नीचे आ जाएगा इस तरह से हम जब ग्रिगनाड अभी करमक से अभी क्रिया करवाते हैं तो हम यह देखते हैं कि हमें फिनॉल प्राप्थ होता है फिर से देखे से यह क्या है मैगनीसियम ब्रोमाइड ना और नौजात अक्सिजन हमें प्राप्थ हो आख्सी करण की क्रिया हो रहे इसमें तो यह जूड जाएगा यह ऑक्सिजन कहां चला जाएगा यहां तो यह क्या हो जाएगा O M G B R हो जाएगा अब पानी से अभी क्रिया हम करवा रहे हैं इसे पानी से अभी क्रिया करवा रहे है एच प्लस आयन है और हम यह देखते हैं कि यह जो हाइडोजन है यहां जुड़ जाएगा और यह जो मैगनिसियम है इस तरह से एक कंपाउंड बना लेगा तो बनाने की और भी विधियां इसमें जिसे हम और देखेंगे तो हमने जो पहुंच सारी विधियां देखी उसमें सी ग्रिगनाडवी कर्मक भी था इसके माध्यम से हमने फिनॉल बनाया हम ग्रिगनाडवी कर्मक से फिनॉल बना रहे थे अब हम अगली विधि देखेंगे रेसिंग विधि इस विधि का प्रयोग सबसे पहले जापान में किया गया था 1940 में और इस विधि में हम क्लोरो बेंजीन लेते हैं क्लोरो बेंजीन लेते हैं और क्लोरो बेंजीन की कजल अब घटन करवाते हैं 425 डिग्री सेल्सियस है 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 इसमें बाहर निकल जाएगा और यह जो वह एच्छ है यहां जोड़ जाएगा ते देखे रेसिंग भी थी जिसमें हमने क्लोरो बेंजीन लिया और पानी से अभी क्लिया करवाई जल अब खटन करवाया पानी जिसे हम आइनों में तोड़ेंगे हो एच लिख सकते हैं इसमें प्लस चार्ज है माइनस चार्ज है तो यह जो है यह बाहर निकल जाएगा औ इस तरह से हमें फिनाल राप्त होगा यह समझ आया देखिए इसमें सर्थ यह रेसिंग विधी में टेंपरेशर कितना होना चाहिए चार सव कुछीश डिग्री से सोना चाहिए तभी यह क्रिया होगी और फिनाल बनेगा यदि इसमें ताप कम हो तो रेसिंग विधी से आप फिनाल नहीं बना सकते अब अगली विधी अगली विधी में हमें देखते हैं कि बेंजीन की अफिक्रिया प्रोपिलीन से करवाते हैं यह बेंजीन है और इसकी अफिक्रिया हमने करवाई प्रोपिलीन से प्रोपिलीन का सुत्र है यह जानते हैं प्रोपिलीन कैसे हुआ नहीं जानते यह डबल बॉंड है यहाँ पे यह प्रोपेन तीन कार्बन है तो मेथेन एथेन प्रोपेन आपने पढ़ा और बॉंड यह डबल हो गया तो यह नहीं लग जाता है तो देखे यह आपने प्रोपेन लिखा और बॉन्ड डबल हो जाएगा तो ए का क्या हो जाएगा इह हो जाएगा यह है प्रोपेलीन है इसका नाम और प्रोपेलीन से अभिक्रिया करके माध्धमे क्विलियन बनाएगा क्या बनाएगा माध्धमे क्विलियन बनाएगा और नीरजल इलुमीनियम क्लोराइट के उपस्तिती में यह अभिक्रिया होती है यह उत्परेरक है उत्परेरक किसको कहते जानते आप लोग ऐसा पदात जो स्वेम रसाइनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता लेकिं और इसमें यह क्या बनाएगा एक इंटरमेडियर बनाएगा एक इंटरमीडियर बनाएगा कैसे बनाएगा देखीएगा यह यहां पर जोड़ जाएगा यह जो प्रोपेलीन है न उपर जोड़ जाएगा यह C यहां रहेगा यह hydrogen उपर चला जाएगा ठीक है तो यह एक पाद मेक्विलियन बना अब यह अभिक्रिया करेगा oxygen से oxygen के दो अडों से यह अभिक्रिया कर रहा है और जो सरचना हमें प्राप्त होगी इस तरह से सरचना प्राप्त होगी हमें अब देखिए यह इसका जलब कटन करवाएंगे यह जो माद मेक्विलियन हमें मिला है इसका हम जब जलब कटन करवाते हैं अर्थात पानी से अभिक्रिया करवाते हैं तो हमें जो प्रोड़क्ट प्राप्त होगा सबसे पहले तो हमें फिनाल प्राप्त होगा यह ओच हो गया है ना यह फिनाल हमको प्राप्त होगा इसके पस्चाथ एसी टोन हमें प्राप्त होगा क्या प्राप्त होगा एसी टोन हमें प्राप्त होगा तो यह इसी टोन बना और यह क्या बना फिनाल बना तो हमने प्रोपिलीन से क्या बनाया फिनाल बनाया इसको फिर से देखेगा सबसे पहले हमने बेंजीन लिया और बेंजीन प्रोपिलीन से क्रिया करके नीर्जल एलूमुनियम ट्राइकलोराइट को पस्तिती में क्रिया करता है तो एक माधमिक विलियन बनता है यहां पर और यहां हम देखते हैं कि ऑक्सिजन इसमें जूड़ जाता है और उसकी पस्ठाथ इसका जलब घटन हमने करवाया तो जलब घटन करवाने पर हमें क्या प्राप्त हुआ लिए स प्राप्त हुआ है अब इसकी पस्षाथ हम तीसरी वीधी देखauen है और और तीसरी विधी में हम ये देखते हैं कि जो अभी क्रिया होगी इसमें सोडियम हाड अक्साइड से जो सामानी विधिया हम पड़ रहे है इसमें तीसरी विधी है कोलतार से आप लोग कोलतार देखे हो कोलतार देखे हैं कि डामर जानते हैं अब सब लोग हाँ उसी को को लतार तो कोलतार में फिनॉल पाय जाता है, और कोलतार से हम फिनॉल को कैसे अलग करेंगी वो देखते हैं, यह तो कोलतार से कोलतार में क्या पाय जाता है फिनॉल पाय जाता है उसको हमें अलग करना है तो अलग करने के लिए सबसे पहले हम इसमें सोडियम हाड अक्साइड मिलाएंगे सोडियम हाड अक्साइड मिलाने पर हमें देखते हैं कि sodium phenoxide बनता यह जो hydrogen है इस OH से क्रिया करेगा क्या बनाएगा पानी बना के अलग हो गया और जो बच्चा हुआ पदार्थ है वो क्या बनाएगा sodium phenoxide बनाएगा C6 H5 O Na बनाएगा समझ में नहीं आया ना असल में हम बेंजीन रिंग के रूप में रिंग सा रचना इसी का देखते हैं इस तरह से यह देखिए यह फिनाल है कहां पाया जा रहा है कोलतार में है ना तो यह भी क्रिया करेगा sodium हैड आखसाइड से तो इसमें देखते हैं यह पानी बहार निकल गया पानी इसमें बहार निकल गया गरम करने पर तो हमकू जो product प्राप्त हो रहा है sodium phenoxide प्राप्त हो रहा है क्या प्राप्त हुआ sodium phenoxide प्राप्त हुआ अभी इसका जलब घटन करांगे हम क्या करवाएंगे यह तो जलब घटन करवाएंगे या फिर HCL से अभी क्रिया करवाएंगे तो चलिए जलब खटन करवाते हैं अब इसमें क्या बनेगा जलब खटन करवाने पर यह जो एच है यहां जूड़ जाएगा और देखिए यह जलब खटन होगा और यह बन गया फिनॉल और हमें प्रोड़क्ट की रूप में सोडियम हैड अकसाइड प्राप्त होगा इस तरह से हम देखते हैं कि हम कोल तार से भी क्या बना सकते हैं कोल तार से फिनॉल बना सकते हैं तो इस तरह से हमने विबिन विधियां देखी जिसमें हमने क्या बनाया फिनॉल बनाया अब देखते हैं फिनॉल के बहुत तीक गुण सबसे पहले देखेंगे क्वाथनांक उच्छ क्वाथनांक होता है एक सब 18 डिगरी सेल्सियस इसका क्वाथनांक होता है और ये पानी में अल्प विले होता है तो ये पानी में घुलता है हाडोजन बॉन्ट बनने के कारण तो कैसे हाडोजन बॉन्ट बनता है वह हम देखेंगे और ये इसका क्वाथनांक था उच्छ क्वाथनांक अब देखते हैं दूसरा पानी में ये अल्प विले होता है और इसमें हाडोजन बॉन्ट कैसे बनते हैं उसे देखेगा इससे मिटाना पड़ेगा सरचना देखेंगे देखेंगे इस तरह से اीजड़टे लाइन यह है यह है हाडोजन बॉंट नो तो कोई भी इड़ोजन बॉंट में गुलनसिवती है य। बननी के कारण कि खुलते हैं और इसमें हम यह देख रहे हैं कि जो फिनौल है दो फिनॉल ओपस में मिलकर हैडोजन बॉन बना रहे है इसलिए पानी में घुलता है ठीकिन पूरी तरह से नहीं गुलता पानी में आलप विले होता है और पिनॉल यदी हमेरे त्वचा में गिर जाए तो जलन पैदा करता है इस तरह से यहां मैं जो hydrogen bond बन रहा है ये भी दो प्रकार के होते हैं hydrogen bond एक तो अंतराडूक और दूसरा है अंतराडूक तो इसमें हम देख रहे हैं दो फिनॉल के बीच में अभी क्रिया हो रही है इसलिए है intermolecular hydrogen bond है intermolecular और जब सेम रहे तो intermolecular होता है इस तरह हम देखे हमने हमने देखी फिनॉल के बहुत तिक गुण जिसमें हमने पाया कि इसका गलना कुछ होता है और यह पाने में अलप भी ले होता है इसमें hydrogen bond बनते हैं दोनों तरह के intra और intra दोनो नाइट्रो बेंजीन के साथ यह नाइट्रो बेंजीन में वहीं का hydrogen वहीं अंतरा अणुक hydrogen bond बनाता है और यहां पर हमने देखा कि यह hydrogen bond दो फिनॉल के बीच में बना और यह बहुत तीखा होता है यदि तवच्चा में गिर जाय तो जलन पैदा करता है इसके रसाने गुणों के बारे में हम कल चर्चा करेंगे धन्यवाद